मेघालय के पूर्व राज्यपाल और BJP के आला नेता तथागत रॉय ने एक tweet किया है, जिस tweet में कुछ ऐसी तस्वीरें दे दी हैं जिस पर अब सवाल उठ रहे हैं। खुद ही उनसे पूछ लेते हैं आखिरकार क्या कारण है कि एक नेता यानी कि बंगाल के प्रभारी कैलाश विजयवर्गीय के साथ एक तस्वीर आपने वायरल ये tweet की है जिसके सवाल उठ रहे हैं। क्या सोचकर और क्या संदेश देने की कोशिश?
ये तस्वीर जो है ये इंटरनेट में मिली है, मैं इसको सेव करके रखा था, कोई अप्रोप्रिएट समय अगर आ जाएगा तो मैं इसको पोस्ट कर दूंगा। पर किस लिए मैं पोस्ट किया, इसका तात्पर्य क्या है, इस बारे में मैं कुछ व्याख्या नहीं दूंगा। उस तस्वीर में जो वार्ता है वो अपने, अपना ढंग से हर एक आदमी समझ सकते हैं।
क्या राज्य की लीडरशिप और केंद्र की लीडरशिप में सब कुछ ठीक नहीं है?
राज्य के लीडरशिप में अभी जो स्थिति है वो मैं कहूँगा कि तकरीबन ठीक है, मतलब ठीक होते जा रहा है। जो नया हमारे अध्यक्ष जी आए हैं वो शिक्षित आदमी हैं, जानकार आदमी हैं, पढ़े लिखे आदमी हैं और उनसे मेरी कई बार बात हुई और उस बात के चलते मुझे ये धारणा हुआ कि वो पार्टी का भला चाहते हैं और इसको अच्छी तरह से क्या कहते हैं विश्लेषण करके क्या किया जाए इस बारे में उचित कदम उठाना चाहते हैं। और इनके साथ जो शुभेंदु अधिकारी हैं जो अभी पूरा राज्य सफ़र कर रहे हैं, बहुत खट रहे हैं, वो भी उनके साथ शामिल हैं और दोनों मिलकर मुझे ये आशा है कि ये BJP को आगे ले जा पाएंगे। जो भयंकर घटना सन दो हज़ार दो, दो हज़ार इक्कीस के दो मई ता, तारीख को हुई, उसका जो जहाँ तक हो सके उसका सुधार करने जाएंगे, यही मेरी आशा है।
जिन शब्दों का आपने इस्तेमाल किया है, नोगरेर नोटी, इन सब का क्या है मतलब? क्या ये महिलाओं पर तीक्ष्ण वार हैं इस तरह से आपने कहा है? ये कौन है लोग?
ये नौगोरी नोटी ये कविगुरु रविंद्रनाथ टैगोर के एक बहुत विख्यात एक ये है कविता है। वो कविता से ली गई एक दो शब्द है। नौगोरी नोटी, नौगोरी मतलब नगरी, तो हिंदी में भी ये शब्द है। और नोटी होता है क्या? नोटी एंटरटेनर, फीमेल एंटरटेनर आप कह सकते हैं। ये नौगोरी नोटी के बारे में जो मैंने कहा और जो मैं अभी वो बरकरार है वो ये है कि ये कुछ एक्ट्रेस, बी ग्रेड एक्ट्रेस, इन लोगों को पता नहीं क्यों टिकट दिया गया, टिकट के साथ साथ पता नहीं क्यों इतना रुपया दिया गया, और इन लोगों ने क्यों वो मदन मित्रा के साथ जा कर के वो नौटंकी किया स्टीमर पार्टी में और उसके बाद पार्टी छोड़ के भाग गए, कुछ पता नहीं, या पता है लेकिन मैं कह नहीं सकता हूँ।
क्या नाराजगी सिर्फ कैलाश विजयवर्गीय से है क्योंकि तस्वीर सिर्फ उन्हीं की ट्वीट की गई है?
इस बारे में मैं और स्पष्टीकरण नहीं दूंगा, तुम्हें जो समझना है समझ लो।
तथागत रॉय, आप पूर्व राज्यपाल भी रहे हैं, कई बार सवाल उठते हैं कि आप पूर्व महामहिम की गरिमा को भूल जाते हैं, कैसे देखते हैं इन आरोपों को?
ये आरोप कोई लगा सकते हैं। देखिए, राजनीति में कोई भी अगर आया तो उसको तो आरोप सुनना ही पड़ेगा। नरेंद्र मोदी जैसे आदमी जिसको मैं समझता हूं कि भारत में सबसे आज तक जितने सारे प्रधानमंत्री हुए उसमें प्रमुख प्रधानमंत्री, सबसे उत्कृष्ट प्रधानमंत्री है, उसको भी आरोप सुनना पड़ता है। तो मुझे, मैं छोटा आदमी हूं, मेरे पर आरोप आएगा तो ये तो कौन सी बड़ी बात है, वो हम सुन लेंगे।
सुन लेंगे, लेकिन जिस तरह से अभी सवाल उठ रहे हैं ये कहकर कि bjp में आपसी द्वंद्व सिर्फ इसलिए है क्योंकि चुनाव हार गए।
चुनाव हार गए तो जरूर, लेकिन चुनाव किस लिए हारे? अगर ये तृणमूल के पॉपुलैरिटी के कारण हारते या bjp के कोई भूल के कारण हारते तो बात अलग होती, लेकिन ये साजिश के कारण, एक षड्यंत्र के कारण हारे हैं। तो ये षड्यंत्र के कारण जो हम जीतने वाले थे, जिस पार्टी हम पिछला तीस साल से कर रहे थे, इस जिस इसमें हम जानबूझकर हार गए, जानबूझकर हार गए। अंग्रेजी में जिसको कहते हैं कि shooting ourselves in the foot, ये जो किए हैं ये मुझे बहुत बहुत पीड़ा है, और जो अब तक मैं जो कहा हूं वो वही पीड़ा की प्रकाश है।
इस पीड़ा के लिए या इस साजिश के लिए किसको जिम्मेदार ठहराते हैं? साजिश शब्द का।
वही तो पहले तुम पूछ रही थी, लेकिन मैं इसका जवाब नहीं दूंगा। वो जो मैं, मैं अब तक जो कहा उसे जो ये निकालना, निर्णय निकालना है, निकल निकाल लो।
जिम्मेदारी ले रहे हैं कि आपने जानबूझकर ये इस तरह के पोस्ट किए हैं? आप जानते हैं कि
सभी मैं जानबूझकर क्या हूँ। देखिए, मेरा छिहत्तर साल आयु हो गया, मैं तो छोटा बच्चा नहीं हूँ। मैं बिना समझ कर कोई पब्लिक स्पेस में, सोशल मीडिया में पोस्ट नहीं करता हूँ, सोच कर करता हूँ। और जो किया अभी तक, पोस्ट किया, ट्वीट किया, सारे ही सोच समझ कर किया।
आला कमान की ओर से कोई जवाब या सवाल?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, और मैं आशा भी नहीं करता हूँ कि ऐसा कुछ होगा, क्योंकि मैं तो अभी एक सामान्य सदस्य हूँ।
मुझे तो कोई दायित्व नहीं है, तो एक सामान्य सदस्य के नाते, एक समर्थक के नाते मैं कुछ भी बोल सकता हूँ। आला कमान उसका क्या उसका कोई महत्व देंगे या नहीं देंगे तो उस पर है, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये अभी तक नहीं, कुछ, कुछ नहीं मिली।
सवाल और जवाब, आरोप और प्रत्यारोप इस समय फिलहाल पार्टी में ही जारी है और इन सवालों के जवाब वो लोग खोज रहे हैं जो बंगाल में लगातार राजनीति से जुड़े रहे हैं। कैमरा पर्सन सूरज पांडे के साथ मनोज्ञा लोईवाल, कोलकाता, ABP news.
ABP news आपको रखे आगे।